हमें बत्तीस दशमलव एक दो को शून्य दशमलव पाँच से गुणा करना है। दशमलव संख्याओं, यानी कि डेसिमल्स को गुणा करते समय इन्हें केवल पूर्ण संख्याओं, यानी कि होल नंबर्स की तरह गुणा किया जाता है और उसके बाद दोनों संख्याओं के दशमलव बिंदु के बाद के अंकों को गिनकर उनके अनुसार गुणनफल में दशमलव लगाया जाता है। इसे समझने के लिए आइए इस प्रश्न को हल कर लेते हैं। हमें बत्तीस दशमलव एक दो को शून्य दशमलव पाँच से गुणा करना है और गुणा करते समय आपको कुछ देर के लिए दशमलव पर ध्यान देने की आवश्यकता नहीं है। अभी आपको ये मानकर गुणा करना है कि आप 3212 को 5 से गुणा कर रहे हैं तो 3212 को 5 से गुणा करने पर 5 गुणा दो हुए 10, 5 गुणा एक हुए 5 और 5 जमा एक हुए 6, 5 गुणा दो हुए 10 और फिर 5 गुणा तीन हुए 15 और 15 जमा एक हुए 16। और इसके बाद हमें शून्य से गुणा करने की आवश्यकता नहीं है क्योंकि शून्य पांच का मतलब पांच ही है। तो 3212 को 5 से गुणा करने पर 16060 प्राप्त होता है। लेकिन अब हमें उत्तर में दशमलव लगाना है, इसलिए हम इन दोनों संख्याओं में दशमलव बिंदु के बाद के अंकों को गिन लेते हैं। इन दोनों संख्याओं में दशमलव के बाद एक, दो, तीन अंक हैं, इसलिए हमारे उत्तर में भी दशमलव के बाद तीन अंक होंगे, इसलिए हम यहां दशमलव लगा लेते हैं। तो इस प्रकार बत्तीस दशमलव एक दो को शून्य दशमलव पांच से गुणा करने पर सोलह दशमलव शून्य छह शून्य प्राप्त होता है और दशमलव के बाद शून्य छह शून्य में से हम दाईं ओर यानी कि राइट हैंड साइड के शून्य को हटा सकते हैं क्योंकि इससे संख्या के मान पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, इसलिए हम इसे केवल सोलह दशमलव शून्य छह लिख लेते हैं। और अब हम अपने उत्तर की जांच कर लेते हैं। यहां पर एक संख्या का मान लगभग बत्तीस है और हम इसे शून्य दशमलव पांच से गुणा कर रहे हैं। ध्यान दीजिए, शून्य दशमलव पांच को हम पांच बटा दस भी लिख सकते हैं, जो कि एक बटा दो के समान है। तो वास्तव में हमने यहाँ बत्तीस दशमलव एक दो को एक बटा दो से गुणा किया है, यानी कि हमने ये जानने की कोशिश की है कि बत्तीस दशमलव एक दो का आधा क्या होगा, और बत्तीस दशमलव का आधा होता है सोलह और शून्य दशमलव एक दो का आधा होता है शून्य दशमलव शून्य छह, इसलिए हमारा उत्तर सही है।